हेलो प्यारे दोस्तों कैसे हैं आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे और अपना बेहधी खयाल रख रहे होंगे आज इस बहुत छोटे सी वीडियो में हम क्लास 12 की एक कहानी Lost Spring के Character साहिब के Character Sketch को स्टेडी करेंगे आए शुरू करते हैं इन दे स्टोरी कहानी में Lost Spring, Lost Spring दा राइटर अनीज जंग इसकी लेखिका है अनीज जंग है अनीज जंग है पेंटिट उन्होंने रंग दिया है दा करेक्टर आफ साहिब आलम साहिब का करेक्टर with rainbow colors इंद्रधनश के रंगों से साहिब is a very young child साहिब एक पहुती छोटा सा लड़का है he is a rag picker वहे कबार का काम करने वाला है he wants to go to school वहे school तो जाना चाहता है but there is no school in his locality लेकिन उसकी colony में जहां वो रहता है कोई school नहीं he looks for gold वे सोने की तलाश करता है in the garbage dumps कूडों के धेर में या कूडे के धेर में he has no shoes उसके पास जूते भी नहीं after some time कुछ समय के बाद the writer sees him लेकिका उसे देखती है at the gate of a golf club एक golf club के दरवाजे पर he has no dream in life उसका जीवन में कोई खाब या सपना नहीं except सिवाई the survival of his family अपने परिवार के उत्थान के in the end of anth में he is scene वे दिखाई देता है as a servant एक नौकर के रूप में at a tea stall एक चाई की दुकान पर in other words तूद्रे शब्दों में he has lost his spring वे अपना बच्पन वे अपना खूशूरा समय अपना बसंत खोच जुका है दोस्तो वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा तो शेर जरूर करें लाइक करें सब्सक्राइब करें इंगलिश वाईगे इसको सुमें बाई झाल